हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे Samsung Galaxy S twenty F E के बारे में। अगर आप लोग यह डिवाइस यूज़ कर रहे होगे तो आज हम बात करेंगे इसके स्मार्ट कॉल के बारे में। बेसिकली अगर हम बात करें गाइस तो सैमसंग में काफ़ी कंफ्यूज करता है स्मार्ट कॉल से रिलेटेड, तो बहुत से लोग जो है पहचान नहीं पाते स्मार्ट कॉल की सेटिंग को। बट आज की वीडियो में हम बात करेंगे Samsung Galaxy S twenty F E के बारे में, जिसमें हम आप लोग को बताने वाले हैं स्मार्ट कॉल को आप लोग किस टाइप से इनेबल करेंगे और किस टाइप से यूज़ करेंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप लोग अपने फ़ोन में सेटिंग ओपन करेंगे। अगर हम कहीं सेटिंग ओपन करें भी और यहाँ पे अगर आप लोग सर्च भी करें स्मार्ट कॉल, तो यहाँ पे मैं आप लोगों को बता दूँ स्मार्ट कॉल अगर आप लोग सर्च भी करें तो यहाँ पे आप लोगों को कोई भी सिस्टम यहाँ पे देखने को नहीं मिलता। अगर आप लोग यहाँ पे इस टाइप का भी सर्च करेंगे तो यहाँ पे आप लोग को जो है देखने को नहीं मिलेगा स्मार्ट कॉल का फीचर। तो सिंपली आप लोग करना क्या पड़ेगा, सिंपली आप लोग यहाँ पे सर्च करना है कॉल। जैसे ही आप लोग यहाँ पे कॉल सर्च करेंगे तो यहाँ पे आप लोग के फ़ोन में कॉल से रिलेटेड जितनी भी सेटिंग्स रहती है सारी की सारी यहाँ पे ओपन हो जाती है। तो यहाँ पे आप लोग को मैं बता दूँ क्या क्या आप लोग को सेटअप करना पड़ेगा। सबसे फर्स्ट ऑप्शन है हमारा डायरेक्ट कॉल के ऊपर। यहाँ पे आप लोग थोड़ा सा नीचे आना है। यहाँ पे आप लोग को एडवांस फीचर में मिलेगा जेस्चर एंड मोशन का ऑप्शन, और यहाँ से आप लोग को इस फीचर पे आ जाना है। मतलब कि आप लोग को मोशंस एंड जेस्चर्स पे आ जाना है। जैसे आप लोग इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप लोग को जो है स्मार्ट कॉल से रिलेटेड कुछ सेटिंग्स यहाँ पे देखने को मिल जाती है। सबसे पहले बात करें हम यहाँ पे जो है ईजी म्यूट के बारे में, तो यहाँ पे आप लोग को ईजी म्यूट का यहाँ पे ऑप्शन मिल जाता है। तो आप लोग इसको डिटेल में पढ़ सकते हैं, जो कि अगर मैं आप लोग को डिटेल भी बताऊंगा तो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाती है। तो यहाँ पे आप लोग ईजी म्यूट का ऑप्शन मिल जाता है, डायरेक्ट कॉल का ऑप्शन यहाँ पे आप लोग को प्रोवाइड किया जाता है, जिसकी इन्फॉर्मेशन आप लोग पढ़ सकते हैं और एनिमेशंस के माध्यम से यहाँ से भी काफ़ी आसान तरीके से समझाया जाता है। उसके बाद हम बात करते हैं यहाँ पे जो है स्वाइप टू कॉल और सेंड मैसेज। सिंपली इस पर क्लिक करें, यहाँ पे भी आप लोग को जो है एनिमेशन द्वारा समझाया जाता है कि ये फीचर भी किस टाइप से वर्क करता है। तो कुछ इस टाइप के फीचर्स यहाँ पे प्रोवाइड किए जाते हैं। और भी मैं आप लोगों को फीचर बताऊँ तो यहाँ पे आप लोग को थोड़ा सा नीचे आना है और यहाँ पे मैं आप लोग को एक और फीचर के बारे में बताना चाहता हूँ, जो कि है म्यूट ऑल साउंड। जैसे आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि turn off sounds on your phone included calls, alerts and media. तो यहाँ पे आप लोग इस फीचर का भी लाभ उठा सकते हैं, जो कि ये भी जो है स्मार्ट कॉल के अंडर आता है। सो गाइस, स्मार्ट कॉल के अंडर जो है आप लोगों को इस टाइप का सेटअप देखने को मिल जाता है, जो कि I hope आप लोगों ने इस सेटिंग को देख लिया होगा एंड अपने हिसाब से कस्टमाइज़ भी कर लिया होगा। उम्मीद करते हैं आप लोगों को वीडियो पसंद आएगी। Jai Mata Di.